ओके व्यूअर्स, सो इस वीडियो में हम बात करेंगे कि हमारा पांचवा selector कब आएगा। कुछ दिनों पहले BCCI ने अपनी ऑफिशियल वेबसाइट पे एक ओपनिंग निकाली थी कि एक selector की खोज है, एक अपॉर्चुनिटी है, उसमें तमाम जो लोग थे उन्होंने APPLY किया और बड़े दिनों से ये इंतज़ार हो रहा है कि वो पांचवा selector कब आएगा। world cup की टीम चुनने के पहले आ जाएगा, ये भी एक सवाल है, क्योंकि बीच में जब कुछ ऑफिशियल से हमने बात की थी तो उन्होंने बोला था कि इंग्लैंड वाली सीरीज़ के बाद आ जाएगा, फिर अब आईपीएल शुरू हो रहा है तो उसके बाद आ जाएगा। लेकिन अब जो जानकारी निकल के आई है उसके मुताबिक आपको अगले महीने के बीच में, यानी कि करीब आप मान सकते हैं कि मिड अप्रैल या फिर थोड़ा सा नीचे की तरफ अगर आप आएंगे तो हो सकता है आपको पांचवा selector वहां पर मिल जाए, जो कि t20 world cup की जब टीम चुनी जाएगी उसमें शामिल होगा। यानी कि टोटल पांच selector मिलके ये टीम जो है world cup की चुनेंगे, तो पांचवा तब तक आ जाएगा। अब किन किन लोगों ने APPLY किया है, हाल या जो मेरे पास जानकारी है उसके मुताबिक जो कुछ नाम सामने आए हैं अभी, उनमें तीन नाम है। पहला निखिल चोपड़ा, उन्होंने इसके लिए APPLY किया है। दूसरा मिथुन मन्हास, उन्होंने APPLY किया है। और एक नाम निकल के सामने आया है अजय रात्रा का। ये जो है ऐसे तीन कैंडिडेट हैं जिन्होंने इस पोस्ट के लिए, इस कैंडिडेचर के लिए जो है अपना एप्लीकेशन डाला है। अब दूसरी बात यह है कि सलील अंकोला जो ऑलरेडी वेस्ट जोन से आते हैं, उनको गुड बाय कहना होगा इस selection committee के पैनल को, क्योंकि ajit agarkar जो कि आपके चीफ selector हैं वो भी उसी जोन से आते हैं और अजीत से पहले सलील अंकोला जो है वहाँ पर बने हुए थे, तो उनका टर्म ख़त्म होगा। और पांचवा जो कि नॉर्थ जोन का कैंडिडेट होगा, क्योंकि नॉर्थ जोन अभी खाली चल रहा है, तो वहाँ से जो है आपको एक कैंडिडेट मिल जाएगा। तो अब देखना ये होगा कि इन तीनों नामों में से अगर, चूंकि अभी शॉर्ट लिस्टिंग बाकी है, शॉर्ट लिस्ट अभी होंगे जो एप्लीकेशंस आए हैं, और उसके बाद सीएसी जो है वो इन शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट्स का इंटरव्यू करेगी। तो जो जानकारी है उसके मुताबिक शॉर्ट लिस्टिंग का जो काम है वो अगले कुछ दिनों में पूरा कर लिया जाएगा। उसके बाद एक डेट तय की जाएगी और सभी जो भी शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट्स होंगे उनको बुलाया जाएगा वन ऑन वन इंटरव्यूज़ के लिए, और उसके बाद उन इंटरव्यूज़ में से किसी एक जो है चाहे जो एप्लीकेंट है उसका चयन किया जाएगा, जो कि बाकी के चार selectors के साथ जुड़ जाएगा। और जब world cup की टीम चुनी जाएगी तो पूरा जो पैनल है, कंप्लीट पैनल पांचों जोन का, वो बैठकर वहाँ पर भारतीय टीम world cup जो जी खेलने जाएगी t20 world cup, उसको चुनेगा। अब ये भी एक चीज़ है कि निखिल चोपड़ा, मिथुन मन्हास, क्या इनमें से कोई बन सकता है selector? तो जब शॉर्टलिस्ट हो जाएगी कैंडिडेट्स की लिस्ट, उसके बाद पता लगेगा। लेकिन मोस्ट लाइकली ये दोनों तो ऑब्वियसली शॉर्टलिस्ट होंगे, ऐसा मुझे लग रहा है। और इन्हीं दोनों में रेस भी होगी कि पांचवा जो selector बनेगा नॉर्थ जोन का वो कौन होगा। तो आगे देखते हैं कि कब शॉर्टलिस्ट जो है कैंडिडेट्स होते हैं और उसके बाद कब इंटरव्यूज़ होते हैं। लेकिन मोस्ट लाइकली वही है कि अप्रैल के बीच में या उसके आखिर तक हो सकता है कि आपको ये पांचवा selector मिल जाए। तो निखिल चोपड़ा और मिथुन मन्हास देखते हैं कि कौन जो है पांचवा selector बनता है। तो ऐसी तमाम और भी अपडेट्स के लिए आप प्लीज़ Sports Tak को सब्सक्राइब करिए, एप्लीकेशन डाउनलोड करिए और जो वेबसाइट है हमारी उसको भी ज़रूर विजिट करिए। एंड फिलहाल के लिए थैंक यू।